रिपब्लिक टीवी के एडिटर इन चीफ अर्नव गुस्वामी और ब्राटकॉस ओडियन्स रिसर्च काउंसिल के पुर्व सीओ पार्तोदास गुपता की वाटसप चैट हर जगा सुर्खियों में है इसी बीच राजे के ग्रोह बंतरी अनिल देश्मुक ने इस मुद्धे पर केंदर सरकार से प्रश्न किया है कि नैशनल सेक्यूरिटी से जुड़ी खबर अर्नव गुस्वामी को तीन दिन पहले कैसे पता चली फरवरिक होगा लेकि उसके तीन दिन पहले ऐसा कुछ हला होने वाला इसकी जानकरी अर्नव गुस्वामी जो रिप्रब्लिक टिवी के प्रमुखे उनको कैसे मिली क्योंकि चार्ट में तीन दिन पहले बार्ग के अद्स्थे के साथ में दाज़ गृता के साथ में बात्कीट करते हुए इस बात का ओ चार्ट में जिकर है हमारा सवाल केंदर शाशन के नेताव से एक ही है क्योंकि ऐसा है कि जब भी कोई देश दूसरे देश पर हमला करता है तो उसकी जानकरी पंतरबदान साफ को रहती है उसकी जानकरी डिफेंस मिल्स को रहती है उसकी जानकरी साइने के जो प्रमुख है उनको रहती है और कुछ गिने चिने लोगों को रहती है लेकिन तीन दिन पहले अरनब गोस्वामी को इस बात का कैसे पतर चल गया कि भारत हमला करने वाला है ये सब चीजे नैशनल सिक्रिटी से जुड़ी हुई है और अविसर्ज सिक्रसी एक्ट 1923 सेक्शन 5 के तहत हम लीगल ओपिनियन ले रहे कि इसमें महाराश्य शास्चन या गुरोवगाद क्या करवे कर सकता है